Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Wealth Unlimited. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं best breakout stocks to buy at present, जिन्हें आप बाय करके आने वाले हफ्तों में 5 टू 10% इजीली जनरेट कर सकते हैं। साथ ही साथ हम डिस्कस करेंगे Senco Gold IPO की लिस्टिंग की और मैं आपको बताऊंगा कि वेदर you should exit और hold this particular stock. So before starting the video, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो please make sure to hit the subscribe button and do like this video. Recently हमने यहाँ पे वीडियो रखी है in relation to Q1 stock results, जहां पे हमने आपको बताया था multibagger IT stock to buy. और आप अगर आज का दिन देखें तो HCL Technology जो हमने डिस्कस किया था वो 3.80% अप है। साथ ही साथ जो हमारा पहला स्टॉक था TCS, वो आज के दिन आपको 5.21% ऊपर जाता हुआ दिखाई दिया। दोनों ही स्टॉक्स में उन पहले टारगेट हिट हो चुके हैं और अगर आपको इन पर्टिकुलर स्टॉक को होल्ड करना है तो further you can hold these stocks for the target of 3575 in TCS and in HCL मुझे लगता है ये पर्टिकुलर स्टॉक जल्द ही आपको 1200 रुपए तक के टारगेट दिखा सकता है। मैं आपको बता दूं दोनों ही मेरे पोर्टफोलियो के स्टॉक्स हैं and every dip is an buying opportunity in IT stocks as of now. This is my opinion और आपको मुझे फॉलो करना जरूरी नहीं है। Please take help from your financial advisor, seek advice, then only invest in the stock market. चलिए बात करते हैं सेनको गोल्ड की। तो जैसा हमने डिस्कस किया था, मैंने आपको मल्टीपल टाइम्स बताया है कि कभी भी अगर आईपीओ अपना ओपनिंग प्राइस को ब्रेक कर दे तो आपको उस पर्टिकुलर आईपीओ से एग्जिट करने के बारे में सोचना चाहिए या फिर 60 to 70% of that IPO you should sell. आप देखेंगे आज के दिन जो सेनको गोल्ड की लिस्टिंग हुई थी वो हुई थी 430 रुपीस पे। यस, ये स्टॉक चल रहा था 430 रुपीस मींस 35% के प्रीमियम पर, बट पहले ही 5 मिनट में इस पर्टिकुलर स्टॉक में एक इतनी बड़ी red candle, negative candle form हुई जिसने हमें दर्शाया कि यहाँ पे एक सेलिंग मोड ऑन है। आपको इस पर्टिकुलर स्टॉक को 430 रुपीस का एसएल लेके होल्ड करना चाहिए था और अगर आप अभी भी बने हैं तो मुझे लगता है कि ये पर्टिकुलर स्टॉक यहां से फर्दर नीचे जा सकता है अगर कल का दिन ये 401 के लेवल को ब्रेक कर दे। अगेन now जो इसका रेजिस्टेंस बन चुका है वो है 420 का एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस इस स्टॉक में देखने के लिए मिल रहा है। उसके बाद 430, अगर ये स्टॉक 445 के ऊपर जाएगा तभी आप इस पर्टिकुलर स्टॉक में एंट्री के बारे में सोच सकते हैं। Otherwise for the short term ये पर्टिकुलर स्टॉक नेगेटिव ट्रेंड में जा चुका है। चलिए बात करते हैं पहले ब्रेकआउट स्टॉक की जो इस वीडियो में मैं डिस्कस करना चाहता हूं, वो है SONA BLW। Yes, Sonacom का ये स्टॉक है। हम ऑलरेडी इस पर्टिकुलर स्टॉक को डिस्कस कर चुके हैं अपने चैनल पे। मैं एक बार रिफ्रेश कर देता हूं SONA BLW का चार्ट। सो, आप देख सकते हैं ये SONA BLW का चार्ट है। इसे मैं डेली बेसिस पे अगर लगा देता हूं तो आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा कि इस पर्टिकुलर स्टॉक ने डबल बॉटम फॉर्म किया था, राइट। उसके बाद एक काफ़ी अच्छी रैली दी, उसके बाद यहाँ पे डब्ल्यू पैटर्न का ब्रेकआउट दिया था इस पर्टिकुलर स्टॉक ने 500 लेवल के ऊपर। जब हमने ये पर्टिकुलर स्टॉक डिस्कस किया था तो हमने बताया था कि आप इस पर्टिकुलर स्टॉक को 500 लेवल के आसपास एवरेज कर सकते हैं या साथ ही साथ इसमें पोजीशन बनाने के बारे में भी सोच सकते हैं। अगर आप आज की बात करें तो आज का जो करंट मार्केट प्राइस है इस पर्टिकुलर स्टॉक के लिए वो चल रहा है 547 रुपीज़ और आज भी इसमें आपको 0.89% की तेज़ी दिखाई देगी। जो ये पर्टिकुलर वीडियो है मैं आपको इसमें ब्रेकआउट आने से पहले बता रहा हूँ, आप इसे नोट कर लीजिए। ये पर्टिकुलर स्टॉक मुझे लगता है जैसे ही 575 का लेवल ब्रेक करेगा इसमें एक काफ़ी अच्छा ब्रेकआउट देखा जा सकता है जो इस स्टॉक को लेके जाएगा 600 रुपीज़ के टारगेट तक एंड उसके बाद 650 रुपीज़ तक। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक मैसिव वॉल्यूम सर्च आया था, राइट। यहाँ पे किसी ने, बहुत बड़े प्लेयर ने बाय किया है इस पर्टिकुलर स्टॉक को, ये वॉल्यूम वो दर्शाता है और उसके बाद इसमें वॉल्यूम ड्राई हो चुकी है काफ़ी टाइम से, लगभग आप यूं समझ लीजिए नाइन्थ ऑफ मे से ये पर्टिकुलर स्टॉक एक साइडवेज पैटर्न में चल रहा है और मुझे लग रहा है कि ये पर्टिकुलर स्टॉक अपना rounding bottom pattern long term horizon पे कंप्लीट करता हुआ आपको दिखाई देगा, राइट। ये मैंने इसका वीकली चार्ट लगा दिया है। अगर आपको वीकली चार्ट दिखाऊं और इस पे अगर आप एक राउंडिंग बॉटम पैटर्न बनाना बनाएंगे from the top level of 837 rupees, आपको क्लियर कट दिख जाएगा कि ये पर्टिकुलर स्टॉक एक पूरा साइकिल कंप्लीट करने जा रहा है और जल्दी आपको ये लॉन्ग टर्म में 800 तक के टारगेट देके जा सकता है। For the short term perspective आने वाले कुछ हफ्तों में मुझे लगता है ये पर्टिकुलर स्टॉक एक बार 560, 575 के लेवल को ब्रेक कर दे, 560 के ऊपर सस्टेन करना स्टार्ट कर दे तो जल्दी आपको इसमें 650 फर्दर यहाँ पे आप देख सकते हैं 700 रुपये के टारगेट इस स्टॉक में दिख सकते हैं, राइट। तो ये स्टॉक मैं आपको बता रहा हूँ ब्रेकआउट से पहले आप अपनी पोजीशन सोच समझ के इस पर्टिकुलर स्टॉक में बनाइए, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से डिस्कस कीजिए। मुझे पर्सनली टेक्निकली अच्छा लग रहा है ये स्टॉक चार्ट्स पे, इसीलिए मैं आपके साथ ये डिस्कस कर रहा हूँ। जो नेक्स्ट स्टॉक है वो है Kalyan Jewellers, one of the hot favourite stock of our channel, जो हमने रिकमेंड किया था एक सौ पच्चीस रुपये से। हाउएवर कल के दिन मैं आपको बता दूं, जो कल का दिन था वहां पे मैंने अपनी पूरी की पूरी पोजीशन एग्जिट कर ली थी Kalyan Jewelers में, बट आज का एक्शन देख के मैंने इसमें छोटी सी क्वांटिटी, मैं आपको बता दूं ये रिस्की स्टॉक है, अभी काफ़ी ज़्यादा हाई लेवल पे ट्रेड कर रहा है। आज के दिन मैंने इसमें एक छोटी सी क्वांटिटी बाय की है। यहाँ पे आप देखेंगे नीचे लेवल से इस पर्टिकुलर स्टॉक में बाइंग आते हुए दिखाई दे रही है, 170 का एक अच्छा सपोर्ट बन रहा है। तो आप 170 के स्टॉप लॉस के साथ ही जो हमारे प्रीवियस टारगेट था उसी के स्टॉप लॉस के साथ इस पर्टिकुलर स्टॉक को होल्ड कर सकते हैं। मुझे लगता है कि ये, ये स्टॉक अगर लेवल तोड़ेगा 184.50 के ऊपर ये निकलेगा तो आपको 188, मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे रिवाइज टारगेट, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 188, 192 एंड फर्दर 199 के टारगेट्स इस स्टॉक में देखने के लिए मिल सकते हैं। तो ये है हाई रिस्क की स्टॉक। SONA BLW वहाँ पे मेरे को ज़्यादा वैल्यू दिखती है, ठीक है, वो स्लो मूविंग है, ये ऑलरेडी हमें 70 टू 80% के रिटर्न दे चुका है। तो आप इस पर्टिकुलर स्टॉक को तभी कंसिडर कीजिए अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं stock market में, राइट। जो अगला स्टॉक है वो मैं डिस्कस करने वाला हूं इस वीडियो में, वो है आइनॉक्स विंड का, राइट। सिमिलर पैटर्न आप देखेंगे इसमें फॉर्म हो रहा है जैसे सोना कॉम में फॉर्म हुआ था, और अभी भी इस पर्टिकुलर स्टॉक में ब्रेकआउट आया नहीं है। ये डेली ये डेली चार्ट है और आप देखेंगे कि ये जो पर्टिकुलर स्टॉक है हमारा, ये बार बार 20 डेज मूविंग एवरेज पे सपोर्ट ले रहा है। यहाँ पे वॉल्यूम आई, स्टॉक ऊपर गया। Let me refresh this chart, Inox Green, yes. तो ये देखिए यहाँ पे एक वॉल्यूम सर्ज था काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। यहाँ पे एक मैसिव ग्रीन कैंडल बनी, उसके बाद इस पर्टिकुलर स्टॉक ने ऊपर गया, यहाँ से करेक्ट हुआ, 20 डेज मूविंग एवरेज पे सपोर्ट लिया, फिर यहाँ से स्टॉक ऊपर गया, फिर यहाँ पे 20 डेज मूविंग एवरेज के आसपास सपोर्ट लिया, फिर यहाँ से स्टॉक ऊपर गया, फिर 20 डेज मूविंग एवरेज के पास सपोर्ट लिया, और अब ये यहाँ पे कंसोलिडेट हो रहा है। मुझे लगता है ये पर्टिकुलर स्टॉक अगर ये लेवल नीचे की साइड से ब्रेक करता है तो इसमें एक डाउनफॉल देखा जा सकता है जो है आपका 55 का लेवल, और अगर ये स्टॉक ऊपर में 60 के ऊपर सस्टेन कर जाए और 63.80 को ब्रेक कर दे तो ये ब्लू जोन में चला जाएगा, ब्लू स्काई जोन में चला जाएगा, और इस पर्टिकुलर स्टॉक में आप मैसिव मैसिव टारगेट्स देख सकते हैं इन कमिंग डेज। तो ये स्टॉक भी आपको फोकस में रखना चाहिए अगर आपको पोजीशन बनानी है इस पर्टिकुलर स्टॉक में, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस लेके, right, with strict discipline and stop loss of 54 rupees का अगर डे क्लोजिंग के बेसिस पे लेके आप इस पर्टिकुलर स्टॉक में एंट्री के बारे में सोच सकते हैं। और आने वाले टाइम पे ये स्टॉक मेरे को एक मल्टी बैगर दिख रहा है, ग्रीन एनर्जी में काम करता है। तो ये है मेरा फाइनल स्टॉक। लास्टली मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूं एक ऐसा स्टॉक जिसने आज 20% सर्किट मारा है और उसे हमने अपने चैनल पे डिस्कस किया था 3 वीक्स पहले, राइट। आप देख सकते हैं best multi bagger, best stock to buy multibagger breakout stock के बारे में बात की थी, जिसका नाम था यहाँ पे प्रिसीजन कैम शाफ्ट। मैंने आपको बताया था कि ये multi level multi year breakout दे रहा है, हेड एंड शोल्डर का ब्रेकआउट दे रहा, दे रहा है, और लास्ट टाइम जब ये लिस्ट हुआ था फेब 16 में, उसके बाद से अब जाके इस पर्टिकुलर स्टॉक में आपको ब्रेकआउट देखने के लिए मिला है।
Lot of people commented on that video कि ये ऑलरेडी ओवरबॉट है, काफ़ी ज़्यादा ऊपर भाग चुका है, इससे ज़्यादा ऊपर नहीं भागेगा और इसमें आपको प्रॉफिट बुकिंग देखने के लिए मिल सकती है। तो मैं आपको बता दूं, जैसा हमने इसमें डिस्कस किया था, मल्टी ईयर ब्रेकआउट आया, सस्टेन किया और आज के दिन आप देख सकते हैं इसमें 20% की तेज़ी है। This is stock market, आपका पेशेंस टेस्ट होगा। कुछ ऐसे स्टॉक्स होंगे जो आपको दो दो हफ्ते, तीन तीन हफ्तों तक बहुत पेन देंगे, बट मैं आपको सजेस्ट यही करूंगा कि please maintain your strict stop losses, maintain your targets. जहां पे आपको प्रॉफिट्स दिखते हैं वहां पे प्रॉफिट बुक कीजिए, थोड़ा ही सही, आप थोड़े प्रॉफिट्स को ही बुक करना सीखिए और अपनी लॉस मेकिंग कैपेबिलिटीज़ को कम कीजिए। That's it from my side. I hope I was able to give you good overview. Precision camshaft का स्टॉक मुझे अभी भी स्ट्रॉन्ग लगता है, वॉल्यूम्स अभी भी काफ़ी अच्छे हैं इस पर्टिकुलर स्टॉक में, और जिस टाइप के वॉल्यूम आज आए हैं या जिस टाइप का अपर सर्किट इसने आज लगाया है, मुझे लगता है कोई ना कोई न्यूज़ या कोई ना कोई बड़ी डील इस पर्टिकुलर सेक्टर या इस पर्टिकुलर कंपनी को मिली है। That's it in this video. I hope I was able to give you good overview of stocks. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, please make sure to hit the subscribe button and happy investing.